आईपीएल के इतिहास की दो सबसे सफल टीमें mumbai indians और chennai super kings की टीम, इन दोनों ही टीमों को आप बहुत ही भली भांति जानते होंगे। एक टीम ने जीता है पांच बार तो दूसरी टीम ने भी पांच बार जीता है और ipl 2024 में दोनों टीमें अपने छठे ट्रॉफी के लिए उतरेंगी। वैसे तो लास्ट ईयर जब ये दो टीमें आमने सामने भिड़ी थी तब तो भैया यहाँ पे चेन्नई ने मुंबई को दोनों मुकाबलों में हराया था और इसका बदला ipl 2024 में मुंबई की टीम जरूर लेना चाहेगी। हालांकि आपको ये जानना होगा कि अभी तक इन दोनों ने कुल 36 मुकाबले खेले हैं एक दूसरे से, जिसमें मुंबई ने 20 मुकाबले जीते हैं, चेन्नई ने 16 मुकाबले जीते हैं। तो यहाँ पे तो मुंबई की टीम ऑलरेडी आगे चल रही है। तो ipl 2024 से रिलेटेड ढेर सारी वीडियोस बनाने के बाद, प्लेइंग 11, डेंजरस बैट्समैन और रिकॉर्ड के बाद ये हमारी वीडियो है इन दोनों ही टीमों की कंपैरिजन वीडियो। दोनों टीमों के प्लेइंग 11 को कंपेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि कौन सी टीम पड़ रही है किसके ऊपर भारी। तो वीडियो को एंड तक देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमें Telegram पे ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले जानने के लिए। तो दोनों टीमों को कंपेयर करें तो बात करेंगे सबसे पहले दोनों टीमों के टॉप ऑर्डर बल्लेबाजों की, टॉप थ्री खिलाड़ियों की। टॉप थ्री में सबसे पहले मुंबई की तरफ से नंबर एक पे रोहित शर्मा आएंगे, दो पे ईशान किशन इनके साथ ओपनर और तीन पे सूर्य कुमार यादव। चेन्नई की तरफ से एक पे डेविन कॉनवे, दो पे ऋतुराज गायकवाड़ और तीन पे डेरिल मिचेल जो कि इनके नए खिलाड़ी हैं। ये तीन तीन खिलाड़ी हमें दोनों ही टीमों की तरफ से टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देंगे। और इन दोनों ही टीमों के पास युवा ओपनर के साथ साथ एक्सपीरियंस खिलाड़ी भी हैं। एक तरफ रोहित शर्मा है जिनके साथ ओपनिंग करेंगे ईशान किशन, तो दूसरी तरफ डेविन कॉनवे है जिनके साथ ओपनिंग करेंगे ऋतुराज गायकवाड़। ये दो बहुत ही अच्छे ओपनर हैं, एक एक्सपीरियंस एक युवा खिलाड़ी का कॉम्बिनेशन दोनों ही टीमों की तरफ से है। नंबर तीन पे मुंबई के पास है सूर्य कुमार यादव, तो इधर चेन्नई के पास भी डेरिल मिचेल है जो कि इस समय बहुत ही खतरनाक फॉर्म में है। तो दोनों ही टीमों का टॉप ऑर्डर एक दूसरे को काफी कांटे का मुकाबला दे रहा है, काफी कांटे की टक्कर दे रही है। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे मुंबई का जो टॉप ऑर्डर है वो ज़्यादा एक्सपीरियंस है, प्लस तीनों ही इंडियन खिलाड़ी हैं जो कि भारतीय पिचेस को बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं और स्पिनरों को अच्छे तरीके से खेल सकते हैं। दैट्स वाई हमें ऐसा लगता है कि टॉप ऑर्डर में मुंबई की टीम थोड़ा आगे दिखाई दे रही है चेन्नई सुपर किंग के टीम के मुकाबले। बाकी अगर देखा जाए तो दोनों टीमों में ज़्यादा नहीं, बस 19-20 का ही फर्क है, क्योंकि यहाँ पे चेन्नई का टॉप ऑर्डर भी काफ़ी मजबूत है और एक कड़ी टक्कर देगी। फिर भी ऑन द पेपर थोड़ी बहुत आगे यहाँ पे मुंबई की टॉप ऑर्डर दिखाई दे रही है। बढ़ते हैं दोनों ही टीमों के मिडिल ऑर्डर बल्लेबाजों की तरफ। मिडिल ऑर्डर में जहां एक तरफ mumbai indians के तरफ से नंबर चार पे आएंगे तिलक वर्मा, पांच पे हार्दिक पांड्या, छह पे टिम डेविड, सात पे रोमारियो शेफर्ड, तो चेन्नई के तरफ से चार पे अजिंक्य रहाणे, पांच पे शिवम दुबे, छह पे रविंद्र जडेजा और सात पे एम एस धोनी। तो ये चार चार खिलाड़ी हमें दोनों टीमों के तरफ से मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देंगे। मुंबई के पास मिडिल ऑर्डर में दो भारतीय और दो विदेशी खिलाड़ियों का कॉम्बिनेशन है। तिलक वर्मा, हार्दिक पांड्या दो भारतीय खिलाड़ी, टिम डेविड और रोमारियो शेफर्ड दो विदेशी खिलाड़ी। चेन्नई के पास चारों ही इंडियन मिडिल ऑर्डर बैट्समैन हैं और ये चारों ही स्पिनरों को काफी अच्छे तरीके से खेल सकते हैं। एम एस धोनी वैसे तो डेथ ओवर में ही आएंगे, तो अगर हम लोग उनको ना काउंट करें तो भी कोई बात नहीं। देखा जाए तो अजिंक्य रहाणे अच्छे फॉर्म में है, लास्ट ईयर काफी अच्छा रन बनाया। दुबे और जडेजा स्पिन को अच्छे तरीके से खेल सकते हैं, इनके लिए फिनिशिंग का रोल करेंगे। तो देखा जाए तो मिडिल ऑर्डर में भी यहाँ पे दोनों टीमें फिर से भैया बहुत ही ज्यादा मजबूत दिखाई दे रही हैं। इन दोनों ही टीमों को हम आईपीएल की सफल टीमें ऐसे ही नहीं कहते, हर पहलू में एक दूसरे को ये दोनों टीमें कहीं ना कहीं कड़ी टक्कर दे रही हैं। लेकिन जैसा हमने मुंबई के टॉप ऑर्डर के बारे में बात किया था कि भारतीय खिलाड़ी होना कहीं ना कहीं ज़्यादा बेहतर होता है और एक्सपीरियंस खिलाड़ी होना, वैसा ही हाल यहाँ पे चेन्नई के पास है। चारों ही एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, शिवम दुबे को छोड़ के वो भी अब इतना क्रिकेट तो खेल चुके हैं कि एक्सपीरियंस हो चुका है। और मुंबई के पास रोमारियो शेफर्ड है जो कि हम मुझे उतने अच्छे या फिर उस लेवल के ऑलराउंडर नहीं माने जाते जिनको हम टॉप कैटेगरी में रखें। टिम डेविड, हार्दिक पांड्या जरूर यहाँ पे बवाल मचा सकते हैं, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो चेन्नई का मिडिल ऑर्डर ज़्यादा एक्सपीरियंस, ज़्यादा अनुभव होने के वजह से मजबूत है mumbai indians के टीम के मुकाबले। और मिडिल ऑर्डर में mumbai indians यहाँ पे थोड़ी पीछे है, चेन्नई आगे है। बॉलरों की बात कर लेते हैं, गेंदबाजों की बात कर लेते हैं। तो गेंदबाजों में नंबर आठ पे मुंबई के तरफ से आएंगे जेलाट कोइटिजे, नौ पे पीयूष चावला, दस पे जेसन बैरेनड्रॉफ और ग्यारह पे जसप्रीत बूम बूम बुमराह। चेन्नई की तरफ से आठ पे शार्दुल ठाकुर, नौ पे दीपक चहर, दस पे महीश थिक्साना, ग्यारह पे मथीसा पाथिराना। ये चार चार गेंदबाज दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन का हिस्सा होने वाले हैं। दोनों ही टीमों के पास इंडियन गेंदबाज के साथ साथ विदेशी गेंदबाज भी हैं। दोनों टीमों के पास दो इंडियन दो विदेशी गेंदबाज हैं। मुंबई की बात करें तो बुमराह हैं और उनके अलावा पीयूष चावला एक स्पिन गेंदबाज। चेन्नई की बात करें तो इनके पास दीपक चहर और शार्दुल ठाकुर के रूप में दो भारतीय तेज गेंदबाज हैं। इधर चेन्नई के पास महीश थिक्साना, मथीसा पाथिराना, तो उधर जेलाट कोइटिजे और जेसन बैरेनड्रॉफ। देखा जाए तो यहाँ पे बुमराह कहीं ना कहीं एक प्लस पॉइंट हो सकते हैं मुंबई के लिए, जो कि एक बहुत ही खतरनाक गेंदबाज माने जाते हैं। लेकिन चेन्नई की गेंदबाजी को भी हम कम में नहीं ले सकते। मथीसा पाथिराना का लास्ट सीजन बहुत ही अच्छा गया था और इन्होंने डेथ ओवर में काफी बेहतरीन गेंदबाजी करके दिखाई थी।
और एक बार फिर से बॉलर के डिपार्टमेंट में भी ये दोनों ही टीमें एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा कड़ी टक्कर दे रही हैं। दोनों टीमों के पास बेहतर गेंदबाज है, जिनमें से एक को चुनना काफ़ी मुश्किल है। तो मैं ये लास्ट वाला जो डिसीजन है, यानी कि बॉलर का जो डिसीजन है, वो आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूं। आप लोग हमें कमेंट करके बताइए कि इन दोनों टीमों में से किस टीम की गेंदबाजी जो है वो ज़्यादा मजबूत है। मुझे उम्मीद है कि आप अपना हॉनेस्ट ओपिनियन देंगे, अपनी फेवरेट टीम को फेवर करते हुए नहीं, बल्कि आप हमें हॉनेस्ट ओपिनियन दीजिए कि ऑन द पेपर इन दोनों ही टीमों में से किस टीम की गेंदबाजी आपको ज़्यादा मजबूत लग रही है और जिसको आप चूज करेंगे वही टीम जीतेगी। क्योंकि टॉप ऑर्डर में मुंबई मजबूत दिखाई दे रही है तो मिडिल ऑर्डर में चेन्नई। तो बॉलर के ऊपर आप हमें कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ सब्सक्राइब करिएगा और हमें Telegram पे भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पे हम आपके लिए आईपीएल और क्रिकेट से जुड़ी हर खबर सबसे पहले देते हैं, सबसे पहले देने की पूरी कोशिश करते हैं। तो चलिए आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में।